Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 17 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत एक साल तक जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी एग्जाम हो, बैंकिंग, SSC, Railway या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। कोई भी आपका डाउट है हमारे इस कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। What will India's forthcoming 900 million US dollar NISAR satellite be used for? Bharat के आगामी 900 मिलियन यूएस डॉलर के निसार उपग्रह का उपयोग किस लिए किया जाएगा? ऑप्शंस हैं mapping earthquake prone regions, mapping weather patterns for agriculture, mapping the impact of weather events in space, या फिर mapping unregulated fishing in the Indian Ocean. महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। Who has been crowned Femina Miss India World 2023? Femina Miss India World 2023 कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा नंदिनी गुप्ता। आपको जानना चाहिए राजस्थान की नंदिनी गुप्ता ये Femina Miss India World 2023 बनी है। दिल्ली की श्रेया पूंजा ये फर्स्ट रनर अप रही हैं, यानी कि दूसरे स्थान पर रही, और मणिपुर की थोनाउजोम श्रेला लुवांग ये सेकंड रनर अप रही है, यानी कि तीसरे नंबर पर ये रही है। आपको जानना चाहिए जो नंदिनी है बेसिकली ये कोटा राजस्थान से हैं और इनको जो ताज पहनाया गया ये सीनी सदानंद शेट्टी द्वारा पहनाया गया है, जो कि इनसे पहले मिस इंडिया वर्ल्ड 2023, 2022 रही थी। आपको जानना चाहिए जो फेमिना मिस इंडिया 2023 का इवेंट रहा ये फिफ्टी नाइन्थ एडिशन रहा है। कई बार एग्जाम में देखा गया है कि एडिशन पूछ लेते हैं कि कौन सा एडिशन था और कहाँ पर हुआ। ये एक इंडोर स्टेडियम है, Khuman Lampak, Imphal, Manipur. The first All India Institute of Medical Sciences AIIMS in the North East region of India has been inaugurated in which state? Bharat के पूर्वोत्तर क्षेत्र में पहले अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम।
आपको जानना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने नॉर्थ ईस्ट रीजन के first All India Institute of Medical Sciences यानी कि एम्स को इनोग्रेट किया है चांगसारी गुवाहाटी आसाम में। आपको बता दें एम्स के अलावा कोकराझार, नागौन, नलबाड़ी ये जो जगह हैं यहाँ पर एक एक मेडिकल कॉलेज भी इनोग्रेट किया गया है और कुल लागत इन प्रोजेक्ट्स की चौंतीस सौ करोड़ रुपए की रही है। साथ ही Assam advanced health care innovation institute इसको भी शुरू किया गया है। किस जगह? Indian Institute of Technology Guwahati, IIT Guwahati के कॉम्प्लेक्स में। साथ ही इन्होंने जो आसाम पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड है, ठीक है, तो इनका जो प्लांट है नामरूप डिब्रूगढ़, यहाँ पर एक मेथनॉल प्लांट को भी कमीशन किया है जिसकी कैपेसिटी 500 टन्स पर डे की है। आपको जानना चाहिए इस मौके पर आसाम के governor Gulab Chand Kataria, chief minister Himanta Biswa Sarma और union health minister Mansukh L Mandaviya भी मौजूद रहे। साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि हाल ही में 11,304 बिहू डांसर्स ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया है। ये लार्जेस्ट बिहू डांस रहा है किसी सिंगल वेन्यू पर। वेन्यू क्या रहा? Sarusajai stadium, Guwahati. What is the height of India's tallest statue of Ambedkar which was recently unveiled in Hyderabad? हाल ही में हैदराबाद में अनावरण की गई अंबेडकर की भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है 125 फीट। देखिए आपको जानना चाहिए, हाल ही में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई मनाई गई और इस बार 2023 में one thirty second birth anniversary रही है। हमने पढ़ा भी था इसके बारे में। तो इसी मौके पर तेलंगाना की जो चीफ मिनिस्टर हैं के चंद्रशेखर राव, इन्होंने अंबेडकर का टॉलेस्ट स्टैचू जो भारत में है उसको इनोग्रेट किया है हैदराबाद में। ये 125 फीट टॉल ब्रॉन्ज स्टैचू है। आप सभी जानते हैं हैदराबाद जो हुसैन सागर लेक हैदराबाद में, इसी के पास स्टेट सेक्रेटेरिएट है, तो वहीं पर इसको इनोग्रेट किया गया है। 360 टन्स ऑफ स्टेनलेस स्टील और 114 टन्स ऑफ ब्रॉन्ज इसमें यूज़ किया गया है। एक सौ छियालीस दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए की लागत से ये बना है। Which Indian state's Gond painting has received the geographical indication tag? किस भारतीय राज्य की गोंड पेंटिंग को भौगोलिक संकेतक टैग मिला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मध्य प्रदेश। देखिए गोंड पेंटिंग इसका नाम आपने सुना होगा मध्य प्रदेश से, इसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग हाल ही में प्राप्त हुआ है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग आप सभी जानते हैं, उस प्रोडक्ट को दिया जाता है जिसका एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन होता है, है ना, यानी कि जिस ओरिजिन से आई है वो, तो उसको एक सिग्निफिकेंस रहता है उसका, उसको आप कॉपी नहीं कर सकते। तो ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हो सकता है, food stuff, agriculture products, spray drinks, handicraft, कुछ भी हो सकता है इसमें। तो ऐसा नहीं है कि कोई अपनी पेंटिंग किसी और राज्य में, मान लीजिए उत्तराखंड में जाकर और कह दे कि ये गोंड पेंटिंग है, तो वो इलीगल रहेगा।
अच्छा, गोंड जो है ये एक द्रविड़न एक्सप्रेशन से आया है ये शब्द, और द्रविड़न एक्सप्रेशन कोंड से ये शब्द बना है कोंड, इसका मतलब होता है द ग्रीन माउंटेन। और जो ट्राइबल पीपल हैं उन्हें गोंडीज बोलते हैं। ये मेनली ग्रीन माउंटेन्स में रहते हैं मध्य प्रदेश की। Which company was named as the second strongest tyre brand in the world according to a report by the UK based Brand Finance? UK स्थित ब्रांड फाइनेंस की एक रिपोर्ट के मुताबिक किस कंपनी को दुनिया के दूसरे सबसे मजबूत टायर ब्रांड के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है एमआरएफ। देखिए तमिलनाडु हेडक्वार्टर्ड एमआरएफ लिमिटेड ये सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट टायर ब्रांड बना है पूरे वर्ल्ड का, ऐसा बताया है United Kingdom based Brand Finance ने, जो कि एक ब्रांड वैल्यूएशन कंसल्टेंसी फर्म है। ठीक है, तो पूरे वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टायर ब्रांड है एमआरएफ, तमिलनाडु हेडक्वार्टर्ड है ये। फ्रेंच कंपनी मिशलिन ये most valuable and strongest tyre brand है वर्ल्ड में। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं top 5 strongest tyre brands. Who has been appointed as interim MD and CEO of Karnataka Bank? Karnataka bank के अंतरिम एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है शेखर राव। देखिए कर्नाटक बैंक ने शेखर राव को अपना interim managing director and CEO नियुक्त किया है, क्योंकि जो इनक्यूबेंट सीईओ रहे अब तक उनका जो टर्म है वो कंप्लीट हो चुका है और अब शेखर राव को अंतरिम मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ नियुक्त किया गया है 3 महीने के लिए। तो अब तक कौन थे? महाबलेश्वरा एमएस, कर्नाटका बैंक के एमडी एंड सीईओ, और अब इनका जो कार्यकाल है वो पूरा हो गया 14 अप्रैल को। Which bank has reintroduced the retail term deposit scheme Amrit Kalash? किस बैंक ने retail term deposit scheme Amrit Kalash को फिर से शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रिटेल टर्म डिपॉजिट स्कीम जिसका नाम अमृत कलश है इसको फिर से इंट्रोड्यूस किया है। 400 डेज़ की टेन्योर है इस स्कीम की और 7.10% इंटरेस्ट रेट रहने वाला है। आपको बता दें ये स्कीम 12 अप्रैल 2023 से जून 30 2023 तक अवेलेबल है। जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनको एडिशनल इंटरेस्ट मिलेगा 50 बेसिस पॉइंट का। आपको बता दें सबसे पहले ये स्कीम एसबीआई द्वारा 15 फरवरी 2030 को जारी की गई थी और मार्च के एंड तक ये वैलिड थी। टर्म डिपॉजिट आप सभी जानते हैं फिक्स पीरियड के लिए जो है उसमें हम पैसा अपना डाल देते हैं, ठीक है, और अगर बीच में ही हम उसको तुड़वा देते हैं उस डिपॉजिट को तो पेनल्टी भी लगती है। तो टर्म डिपॉजिट क्या क्या होता है? रिकरिंग डिपॉजिट होता है एक, तो एक एफडी होता है फिक्स डिपॉजिट।
अच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए, ये भी लिखा हुआ था इसमें कि स्कीम ऐसे टाइम पर आई है जब बैंकिंग सिस्टम की जो डिपॉजिट ग्रोथ है वो क्रेडिट ग्रोथ से पीछे है। क्रेडिट ग्रोथ मतलब यानी कि आप पैसा तो दे रहे हैं, उसकी ग्रोथ तो ज़्यादा है पैसा देने की, लेकिन जो आपके पास डिपॉजिट आ रहा है उसकी ग्रोथ काफ़ी कम है। तो डिपॉजिट ग्रोथ की अगर हम बात करें चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस तक बैंकिंग सिस्टम की, तो 9.6% रही ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, जबकि जो क्रेडिट क्रेडिट ग्रोथ है यानी कि पैसा देने की 14.5% रही, यानी कि ये ज़्यादा है और डिपॉजिट ग्रोथ काफ़ी कम है। When is the World Art Day celebrated? विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है अप्रैल 15। देखिए वर्ल्ड आर्ट डे ये हर साल 15 अप्रैल को मनाया जाता है और इस बार 2023 में इसका थीम है art is good for the health. आपको जानना चाहिए सबसे पहले साल 2012 में इसे ऑब्जर्व किया गया था और सभी जानते हैं जाने माने आर्टिस्ट लियोनार्डो डा विंसी, इनका जो वर्क भी है मोनालिसा का, है ना, तो इसी को कमेमोरेट करने के लिए ये वर्ल्ड आर्ट डे मनाया जाता है। Save the elephant day celebrated on which day? हाथी बचाओ दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है अप्रैल 16। देखिए सेव द एलिफेंट डे ये 16 अप्रैल को हर साल मनाया जाता है। मकसद रहता है जो एलिफेंट्स की पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन होती जा रही है, तो उसके प्रति अटेंशन पे करना। साल 2012 में इस डे की शुरुआत हुई थी, किसके द्वारा की गई थी? Elephant reintroduction foundation Thailand के द्वारा और Canadian film maker Patricia Sims के द्वारा। इस बार जो इसका थीम है वो safeguarding elephant habitats for a sustainable tomorrow, ठीक है, तो ये रहेगा इसका theme. Which planet's moons will be studied by the Jupiter Icy Moons Explorer Mission और JUICE mission? Jupiter Icy Moons Explorer Mission या जूस मिशन किस ग्रह के उपग्रहों का अध्ययन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है जुपिटर। देखिए हाल ही में यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने अपना एक स्पेसक्राफ्ट सेंड किया है ताकि जुपिटर और जो इसके तीन जो मून्स हैं, है ना, उनको स्टडी किया जा सके। और इसमें मेन कॉन्ट्रैक्टर है एयरबस डिफेंस एंड स्पेस ये कंपनी। तो इस स्पेसक्राफ्ट का नाम है Jupiter Icy Moons Explorer Mission या फिर जूस आप इसको कह सकते हैं। इसे एरियन 5 रॉकेट से भेजा गया है। कहाँ से? यूरोप का जो स्पेस पोर्ट है करोरू, फ्रेंच गिनी, यहाँ से। अच्छा, ये जो स्पेसक्राफ्ट है ना, ये जुपिटर पर पहुँचेगा जुलाई 2031 में और लगभग साढ़े तीन साल ये इस पर ऑर्बिट करेगा इस जुपिटर पर। और इसकी जो तीन मून्स हैं गैनीमेड, कैलिस्टो एंड यूरोपा। और इस मिशन के एंड में ये केवल ऑर्बिट करेगा गैनीमेड को। साथ ही एक और जुपिटर संबंधित मिशन है, यह है नासा का यूरोपा क्लिपर मिशन। ये 2024 में लॉन्च किया जाएगा और ये जुपिटर पर पहुंचेगा अप्रैल 2030 में। तो दोनों ही महत्वपूर्ण हैं और दोनों ही जुपिटर से संबंधित हैं।
Which tiger reserve has signed an MOU with the National Highway Authority of India for the entry of vehicles into the forest area? One क्षेत्र में वाहनों के प्रवेश के लिए किस टाइगर रिजर्व ने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। देखिए, National Highway Authority of India NHAI, इसने एमओयू साइन किया है नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व के साथ, जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फैला हुआ है। तो किस लिए किया है? ताकि जो फॉरेस्ट एरिया है यहाँ पर जो व्हीकल्स की एंट्रिंग है ये सीमलेस हो सके और एफिशिएंट तरीके से इस सिस्टम को बनाया जा सके जो व्हीकल्स की एंट्री होती है। तो इसके लिए क्या होगा, जो फॉरेस्ट में एंट्री पॉइंट्स हैं वहाँ पर FASTag बेस्ड पेमेंट सिस्टम जो है लगाए जाएंगे। तो इससे जो इकोसिस्टम जो इकोसिस्टम मैनेजमेंट कोऑर्डिनेशन फ़ी है तो उसका भी कलेक्शन आसानी से हो पाएगा अलग अलग एंट्रेंस पॉइंट्स पर। Which city hosted the G twenty meeting of agriculture chief scientist? किस शहर ने कृषि मुख्य वैज्ञानिकों की जी ट्वेंटी बैठक की मेजबानी की है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी वाराणसी है। देखिए, हाल ही में secretary and director general ICAR doctor Himanshu Pathak, इन्होंने twelfth G twenty meeting of agriculture chief scientist meeting इसको वाराणसी में इसकी अध्यक्षता की है। थीम रहा sustainable agriculture and food systems for healthy people and planet. आपको बता दें इस मीटिंग में महर्षि इनिशिएटिव को भी लॉन्च किया गया। महर्षि याद रखिएगा millets and other ancient grains international research initiative, इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा। तो ये जो इंटरनेशनल इनिशिएटिव है ये एग्रो बायोडाइवर्सिटी, फूड सिक्योरिटी और न्यूट्रिशन इनके रिसर्च एंड अवेयरनेस से संबंधित है। तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2023 के उपलक्ष्य में इनिशिएटिव लिया गया है, Maharishi initiative. Where was the global conference on compressed biogas held? Compressed biogas पर वैश्विक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा न्यू दिल्ली। देखिए, Indian Federation of Green Energy Compressed Biogas Producers Forum, इन्होंने एक दो दिन की global conference on compressed biogas इसको ऑर्गेनाइज किया है और इसका थीम रहा towards progressive policy framework for a robust CBG foundation and growth. और Ministry of Petroleum Natural Gas Government of India ने इस कॉन्फ्रेंस को अपना सपोर्ट दिया है। आपको बता दें ये जो कॉन्फ्रेंस है ये Silver Oak Indian Habitat Centre New Delhi में हुई है। तो इसमें जो भी इंडस्ट्री से संबंधित लोग हैं उनको बताया गया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कंप्रेस्ड बायोगैस इंडस्ट्री के डेवलपमेंट के लिए क्या क्या कदम उठाए हैं और इस पॉलिसी में क्या क्या मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है उनको आइडेंटिफाई किया है। Which state has formed a panel to access to assess functioning of juvenile homes? किस राज्य ने किशोर गृहों के कामकाज का आकलन करने के लिए एक पैनल का गठन किया है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा तमिलनाडु।
देखिए, तमिलनाडु में जो सोशल डिफेंस डिपार्टमेंट है इसने एक वन मैन कमेटी बनाई है और इसका नेतृत्व करेंगे फॉर्मर जज के चंद्रू। तो ये क्या करेंगे, जो राज्य में juvenile justice care and protection children act 2015 के तहत जो चाइल्ड केयर होम्स बने हुए हैं तो उनकी फंक्शनिंग कैसे इंप्रूव हो सकती है, उनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा इंप्रूव हो सकता है, उसके बारे में अपनी रिकमेंडेशन देंगे। तो ये जो कमेटी है ये इंस्टीट्यूशंस के रनिंग से संबंधित कई सारे एस्पेक्ट्स को बताएगी, जैसे infrastructure, health and medical facilities, qualification of staff. इस कमेटी का जो पीरियड रहेगा वो फोर मंथ्स का रहेगा, सिक्स मंथ तक भी बढ़ सकता है। Which company has entered into a licensing pact with Novartis Pharma AG for manufacturing and marketing the Galvus drugs? Galvus दवाओं के निर्माण और विपणन के लिए किस कंपनी ने नोवार्टिस फार्मा एजी के साथ लाइसेंसिंग समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है शिप्ला। देखिए, ड्रग ड्रग कंपनी सिप्ला आप सभी जानते हैं, इसने एक लाइसेंसिंग पैक्ट साइन किया है नोवार्टिस फार्मा एजी के साथ, जिसके तहत ये गैल्वस रेंज की जो भी दवाइयाँ हैं उनको मैन्युफैक्चर और मार्केटिंग उनका करेंगे। ये जो दवाई है ये टाइप टू डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ की जाती है। एक जनवरी 2026 से ये जो पैक्ट है ये इफेक्टिव रहेगा। सिप्ला आप सभी जानते हैं मुंबई बेस्ड कंपनी है, इसने ये लाइसेंस एग्रीमेंट साइन किया है नोवार्टिस फार्मा के साथ, स्विट्ज़रलैंड की ये कंपनी है। Which is the first metro train in India to run under a river? Bharat में अंडर रिवर यात्रा पूरी करने वाली पहली मेट्रो ट्रेन कौन सी है? सही answer option B, Kolkata metro. देखिए, कोलकाता मेट्रो ने एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट प्राप्त की है। इसने जो हुगली रिवर है तो उसके नीचे से जो टनल जा रही है वहाँ से ऑपरेट किया है, तो पहली बार ऐसा भारत में हुआ है। तो इसमें यात्री तो नहीं थे, केवल ऑफिशियल्स एंड इंजीनियर्स ही थे जब इसने ये ट्रैवल किया ट्रेन ने कोलकाता से हावड़ा के बीच में। Who has been appointed as the MD and CEO of National Bulk Handling Corporation NBSC? National Bulk Handling Corporation के MD and CEO के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है विनोद कुमार। देखिए, warehousing service provider National Bulk Handling Corporation जो कि मुंबई हेडक्वार्टर्ड कंपनी है, इसने विनोद कुमार को अपना मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ नियुक्त किया है। आपको बता दें ये रमेश दोराईस्वामी इनसे टेक ओवर करेंगे जो कि अब कंपनी को छोड़ रहे हैं। Animal Husbandry Academy of India has set up has been set up in which city? भारतीय पशुपालन अकेडमी किस शहर में स्थापित की गई है? ऑप्शंस आपके सामने। सही आंसर ऑप्शन सी बेंगलुरु।
देखिए, हेसरघट्टा बेंगलुरु में centre of excellence for animal husbandry, animal husbandry academy of India, इसको सेटअप किया गया है। इसको ministry of fisheries, animal husbandry and dairying, department of animal husbandry and dairying के तहत सेटअप किया गया है as a consortium of five organisation. चार सौ बयालीस एकड़ में ये फैला हुआ है। अच्छा, इसमें कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? Central poultry development organisation and training institute, central frozen semen production and training institute, central cattle breeding farm, animal quarantine and certification services and regional fodder station. तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि जो एनिमल हस्बेंड्री ऑफिसर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, तो उनकी जो उनकी जो ट्रेनिंग है, उनकी जो एक्सपर्टीज़ है, उसको इन्हेंस करना है ना, कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम उनके लिए तैयार करना। Who was named the ICC Women's Player of the Month for March 2023? मार्च 2023 के लिए आईसीसी महिला खिलाड़ी कौन चुनी गई है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है हेनरिट इसिम्वे। देखिए, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने मार्च 2023 के लिए जो ICC player of the month award है अनाउंस किए हैं, तो मेल कैटेगरी में या men's player of the month रहे हैं बांग्लादेश के शाकिब अल हसन, और फीमेल कैटेगरी में अवार्ड जीता है रवांडा की हेनरिट इसिम्वे ने। What is the name given to informal trading that takes place outside the purview of stock exchanges in India? Bharat में स्टॉक एक्सचेंजों के दायरों से बाहर होने वाले अनौपचारिक व्यापार को क्या नाम दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, डब्बा ट्रेडिंग। देखिए, आपको जानना चाहिए हाल ही में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इसने एक नोटिस जारी किया है और कुछ एंटिटीज़ के नाम भी बताए हैं जो डब्बा ट्रेडिंग में इन्वॉल्व हैं। आपको बता दें एनएसई ने ये भी कहा है जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं कि वो इस तरह की डब्बा ट्रेडिंग में शामिल ना हो, क्योंकि ये लॉ के द्वारा प्रोहिबिटेड है, ठीक है, लीगल नहीं होती है इस तरह की ट्रेडिंग। और जो भी इस तरह की ट्रेडिंग में लिप्त पाया जाता है तो उस, उसके लिए अलग से प्रोविजंस भी हैं, मतलब फ़ाइन वगैरह लगते हैं। अच्छा, डब्बा ट्रेडिंग क्या होती है मैं आपको एग्जांपल से भी समझाऊंगा, पहले आप ये देख लीजिए। डब्बा trading refers to informal trading that takes place outside the purview of the stock exchanges, यानी कि स्टॉक एक्सचेंज से बाहर ये ट्रेडिंग की जाती है, स्टॉक एक्सचेंज इसमें इन्वॉल्व नहीं रहता है, ठीक है। तो जब स्टॉक एक्सचेंज पर जो ट्रेडिंग होती है तो लीगल होती है, स्टॉक एक्सचेंज इसके बाहर यदि आप ट्रेडिंग करते हैं तो वो एक इलीगल प्रैक्टिस मानी जाती है। In this form of trading brokers execute trades for clients without placing them on stock exchanges. Instead, the broker maintain their own trading books or dabba and settle trades with clients outside the exchange. ठीक है, तो जैसे इसमें लिखा हुआ भी है, जो ब्रोकर्स हैं वो अपने क्लाइंट्स के लिए जो भी ऑर्डर्स हैं वो एग्जीक्यूट करते हैं, लेकिन स्टॉक एक्सचेंज पर नहीं, अपनी एक कॉपी बनाकर रखते हैं, उस पर एग्जीक्यूट करते हैं।
अब देखिए, डब्बा ट्रेडिंग को एक ऑफेंस माना गया है सेक्शन 23(1 of securities contracts regulation act 1956 के तहत। इसमें 10 साल तक की सज़ा हो सकती है और 25 करोड़ रुपए तक का फ़ाइन इसमें लग सकता है। देखिए, मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ कि आखिर होता क्या है। देखिए, मान लीजिए मैं ब्रोकर हूँ और आप मेरे क्लाइंट हैं। तो आ, ये अब टीसीएस का एक शेयर चल रहा है, टीसीएस का शेयर मान लीजिए 10 रुपये का है और आपको 10 शेयर उसके ख़रीदने हैं। तो आप तो क्लाइंट है और मैं ब्रोकर हूँ। तो आप मेरे पास आए, आपने मुझे कहा कि हमें 10 रुपये के हिसाब से 10 शेयर चाहिए टीसीएस के, ठीक है। वो पैसा आपने लगा दिया कि हमारा टीसीएस पे लगा दीजिए। अब मैं क्या हूँ, मैं ब्रोकर हूँ, तो मैंने क्या किया, वो पैसा अपने पास रख लिया, मैंने उसको स्टॉक एक्सचेंज पर नहीं लगाया है, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंज आप सभी जानते हैं, N S C, N B S C, ठीक है, यहाँ पर शेयर वगैरह का लेन देन होता है। तो स्टॉक मार्केट में मैंने पैसा लगाया ही नहीं, वो जो आपने मुझे दिया था एग्जीक्यूट करने के लिए, वो पैसा मैंने अपने पास अभी रखा हुआ है, ठीक है। अब क्या होता है, मैं अपने आप ही स्टॉक एक्सचेंज बन गया हूँ, यानी कि आपकी तरफ से ट्रेडिंग मैं ही कर रहा हूँ, मेरे ज़रिए ही चल रही है और स्टॉक एक्सचेंज इसमें इन्वॉल्व भी नहीं है। तो अब क्या हुआ, आपने टीसीएस के शेयर लगवाए थे कि 10 रुपये के हिसाब से 10 शेयर ले लीजिए, यानी कि 100 रुपये आपके बैठ गए जो आपने लगाए हैं टीसीएस के शेयर पर। अब मान लीजिए अगले ही घंटे या फिर अगले दिन टीसीएस का जो शेयर है वो 8 रुपये का हो गया, है ना, 8 रुपये का हो गया, यानी कि आपने 10 के हिसाब से ख़रीदे थे और वो 8 का हो गया है और आपने 100 रुपये मुझे दिए हुए हैं। अब क्या होगा, अब जो आपको पैसा मिलेगा वापस, आपने कहा कि भाई मेरे, मुझे जो है अब मुझे अपना ये टीसीएस का शेयर है ये बेचना है, ठीक है, कहीं मुझे और घाटा ना हो जाए, तो अब मैं आपको कितने रुपए दूंगा, 8 रुपये के हिसाब से 80 रुपये मैं आपको दे दूंगा। वो 20 रुपये का मुनाफा मेरा हुआ, मैं ब्रोकर था ना, वो 20 रुपये का मुनाफा मेरा हुआ। तो इससे क्या हुआ ना, तो स्टॉक एक्सचेंज इन्वॉल्व हुआ और मेरा प्रॉफिट भी बन गया, ठीक है। अब मान लीजिए इसी का ही उल्टा कर दीजिए, आपने 10 रुपये के हिसाब से टीसीएस के शेयर खरीदे, मुझको कहा कि टीसीएस का शेयर मुझे ख़रीदना है, 10 रुपये के हिसाब से 10 शेयर खरीदने हैं, 100 रुपये हो गए, ठीक है। अब क्या हुआ, टीसीएस का शेयर अगले दिन या फिर 2 घंटे बाद ही 12 रुपये पर चला गया है, और अब आपने कहा भाई मुझे शेयर बेचना है, तो इसमें तो आपका प्रॉफिट होगा क्योंकि 120 रुपये बन गए हैं आपके, है ना, 12 रुपये का शेयर हो गया है, तो 10 शेयर आपने लगवाए थे जब 10 रुपये का था, तो अब 120 रुपये हो गए, आपने मुझे 100 रुपये रखे हुए थे अपने लगाने के लिए, तो अब 20 रुपये कहाँ से आएंगे, वो 20 रुपये मैं आपको दूंगा, मैं ब्रोकर हूँ ना आपका, वो मुझे अपनी जेब से देने पड़ेंगे, यानी कि इसमें मेरा घाटा हो गया। तो कभी घाटा आपका होता है, कभी घाटा मेरा होगा, कभी ब्रोकर का होगा, कभी क्लाइंट का होगा। और स्टॉक मार्केट इसमें एक्सचेंज भी नहीं है, केवल कॉपी में एक अकाउंट बनाया हुआ है, अच्छा इसने इतने रुपये लगाए थे, इतने रुपये का इसका हिसाब बना एक हफ्ते में। आ गई आपको ये बात समझ में? तो ज़्यादातर क्या होता है ना, जो इसमें लॉस होता है वो उनका होता है जो क्लाइंट्स होते हैं, जो ब्रोकर होता है उनका लॉस कम होता है।
आई होप आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि डब्बा ट्रेडिंग क्या होती है। चलिए प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन के आंसर हम देखेंगे। In the field of science what is the full form of C R N? तो European Organisation for Nuclear Research. What is the flagship dairy brand of Karnataka Milk Federation called? Karnataka Nandini, ये कर्नाटक लिख दिया मैंने, नंदिनी इसका नाम है। Who is the only player to have captained a team every year since the inaugural edition of the IPL in 2008? MS Dhoni, Chennai Super King. The 16th Lok Sabha had the lowest number of sitting days of all Lok Sabhas, which has which completed a full 5-year term so far. How many? 331. In the financial year 2022-2023, procurement of goods and services from government portal Government e-Marketplace GEM has crossed the rupees 2 lakh crore mark. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। What does the term AGI mean? AGI का मतलब बताइएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित है। When is the SEBI Foundation Day celebrated? World Voice Day is celebrated on which day? Which session of India Spain Joint Commission for Economic Cooperation held in New Delhi? According to the Association for Democratic Reforms, which state has the highest earning MLAs in the country? तो इन पांच क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही गाइस current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज जैसे हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.